नमस्कार दोस्तों, मैं इंजीनियर anish Raj आप लोग को हमारे YouTube channel CivilAnishRaj में दिल से स्वागत है फ्रेंड, बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड। फ्रेंड आज के टॉपिक में हम बात करने वाले हैं कि 1300 स्क्वायर फुट में लगभग आप स्लैब का कास्टिंग करा रहे हो, छत डलवा रहे हो 1300 स्क्वायर फुट लगभग, तो कितना आपका मटेरियल और खर्च क्या लगने वाला है सेटरिंग लेबर का कॉस्ट साथ में। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो, तो आप लोग पूरा देखिएगा। आसपास अगर 1300 स्क्वायर फुट का एरिया है आपका स्लैब कास्टिंग कराने का, तो पूरा देखिए, अच्छे से समझ में आएगा। मैंने एक एक पॉइंट पे बात किया, एक एक मटेरियल का रेट बताया है, ठीक है, क्वांटिटी बताया है, फ्लोर बीम का भी और साथ साथ स्लैब का भी।
इसमें सबसे पहला नंबर पॉइंट में अगर बात कर ले तो एरिया हमारा 1300 स्क्वायर फुट है, ठीक है। कितना भाई कितना भी हो सकता है, ठीक है। मैं total 1300 square foot slab casting का एरिया का बात कर रहा हूँ। स्लैब का जो मोटाई है, थिकनेस ऑफ स्लैब जिसको बोलते हैं, वो 5 इंची का रखना है और एम एम में 127 एम एम हो जाएगा और फुट में 0.4166 फुट हो जाएगा। दोस्तों कंक्रीट अगर वॉल्यूम का बात कर ले तो कंक्रीट वॉल्यूम स्लैब और फ्लोर जो बीम होता है दोनों मिला मिला के अगर बात कर ले तो 28.8 मीटर क्यूब है। अलग अलग अगर बात कर ले तो 23.6 मीटर क्यूब आपका स्लैब के लिए है, जिसको हम सूखा ड्राई सूखा कंक्रीट वॉल्यूम बोलेंगे, ठीक है। और बीम में जो है फ्लोर बीम, उसके लिए 5.2 मीटर क्यूब है, सूखा कंक्रीट वॉल्यूम है। अगर मार्केट में आप बनल बनल कंक्रीट लेंगे तो आपका 6 से 7 हज़ार रुपया एक मीटर क्यूब का पड़ने वाला है। अगर स्लैब में स्टील का अगर बात कर लेंगे तो स्टील जो हमेशा डलाता है 8 से 10 एम एम कम से कम डलाता है, ठीक है। मेन बार और डिस्ट्रीब्यूशन बार, तो मेन बार आपका हमेशा लॉन्ग स्पाम के थ्रू, मतलब कि लॉन्ग मतलब लंबा, जो लंबा जैसे ये मान लीजिए स्लैब है तो मेन बार हमेशा आपको ऐसे डलाएगा, ठीक है, लंबाई वाला जो रहेगा वो मेन बार डलाएगा और डिस्ट्रीब्यूशन बार 8 एम एम हमेशा ऊपर में डलाएगा। शॉर्ट स्पान में आपका डिस्ट्रीब्यूशन बार और लॉन्ग स्पान जो है मतलब लंबा वाला जो है उसमें 10 एम एम डलाएगा, जो सबसे नीचे होता है उसी को मेन बार बोलता है, ऊपर से जो डलाता है वो डिस्ट्रीब्यूशन बार होता है। बीम में कम से कम 10 से 12 एम एम का स्टील यूज करना ही है, इससे कम का आप यूज नहीं कर सकते हैं। और इसमें जो कंक्रीट का मिक्स रेशियो लिया गया है, जो कंक्रीट हम बनाएंगे आपको दोस्तों, वह आपका 1 2 3 रेशियो है, जो कि बेस्ट रेशियो इसको माना जाता है। वैसे तो आपका रेशियो का अगर बात कर ले तो 1 2 4 रेशियो होता है, जो छोटे छोटे स्लैब वगैरह ढलवाना हो, कास्ट करवाना हो, उसके लिए आपका ये रेशियो बेस्ट है। बट आप 600 स्क्वायर फुट से हमेशा अगर 600 से ऊपर वाले स्लैब कास्टिंग कराएंगे तो 1 2 3 लेना है, ठीक है। और 1200 से 1500 1400 से ऊपर अगर स्लैब कास्टिंग कराएंगे उसके लिए कंक्रीट रेशियो हमारा होता आपका एक डेढ़ तीन होता है, ठीक है। यह रेशियो होता है जो बड़ा बड़ा स्लैब के लिए होता है। लेकिन हम फिलहाल 1 2 3 रेशियो का बात कर लेंगे तो एक बैग सीमेंट लेना, 2 बैग बालू लेना है और 3 बैग आपका गिट्टी लेना है।
तो दोस्तों इसमें सीमेंट का अगर बात कर लेंगे तो सीमेंट आपका स्लैब के लिए दोस्तों 113 बैग पड़ने वाला और बीम के लिए आपका 25 बैग, टोटल आपका 138 बैग हो जाएगा। और मार्केट में रेट आप अच्छे ब्रांड सीमेंट का अगर बात कर लेंगे तो 340 से 385 रुपया के बीच में पड़ता है, ठीक है। अल्ट्राटेक एसीसी अगर अच्छे सीमेंट लेंगे तो, बाकी लोकल सीमेंट लेंगे तो बहुत कम पड़ने वाला है। वैसे कौन सा सीमेंट यूज करें छत ढलाई के लिए उसके ऊपर हम वीडियो बना चुके हैं पहले, आप लोग देख सकते हैं। तो सीमेंट में आपका टोटल तिरपन हज़ार एक सौ तीस रुपया पड़ने वाला है 138 बैग का स्लैब और बीम दोनों मिला के। अगर बीम नहीं डलवाएंगे तो 113 बैग पड़ेगा। और आपके एरिया में जो भी रेट रहे प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। तो अगर बालू का बात कर ले, रिवर सैंड का अगर बात कर ले तो 278 सी एफ टी पड़ने वाला है स्लैब के लिए, ठीक है, छत के लिए, और बासठ सी एफ टी आपका पड़ेगा बीम के लिए। तो टोटल 340 सी एफ टी होगा। अगर एक सी एफ टी का बात कर ले तो 70 रुपया पर सी एफ टी हमारे एरिया में चल रहा है, आपके एरिया में यह रेट कम भी हो सकता है। यह रेट अलग अलग लोकेशन पे वैरी करता है, कहीं पे 45 है, कहीं पे 55 है, कहीं पे 60 है, कहीं पे 70 है, कहीं 75 है, ठीक है। तो वो एबिलिटी पे डिपेंड करता है, मार्केट पे डिपेंड करता है। आपके एरिया में जो भी रहे कमेंट करके बताइएगा। तो 340 सी एफ टी का रेट हमारे एरिया के अकॉर्डिंग तेईस हज़ार आठ सौ रुपया पड़ेगा। और दोस्तों अगर गिट्टी का बात कर ले, गिट्टी मतलब ग्रेवल हो गया, मेटल हो गया, ब्लास्ट हो गया, खड़ी हो गया, तो छत के लिए आपका 417 सी एफ टी लगेगा और बीम के लिए बिरानवे सी एफ टी लगने वाला है। और दोस्तों टोटल मिला के आपका गिट्टी हो जाएगा 508 सी एफ टी छत और फ्लोर बीम मिला के। तो मार्केट में इसका भी रेट हमारे एरिया में सत्तर पचहत्तर रुपया चल रहा है, आपके एरिया में कम हो सकता है। आपके एरिया में जो भी रहे प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसका भी रेट वैरी करता है अलग अलग लोकेशन पे, एबिलिटी पे, मार्केट पे डिपेंड करता है। तो सत्तर रुपया के अकॉर्डिंग 508 सी एफ टी गिट्टी का पड़ने वाला पैंतीस हज़ार पाँच सौ साठ रुपया आपका गिट्टी के ऊपर पड़ने वाला है, ठीक है। तो दोस्तों स्टील का अगर बात कर ले तो स्टील तो मार्केट में अभी आग लगा हुआ है और क्या बताएं आपको, बहुत ज़्यादा रेट बढ़ गया। और इसके ऊपर हमने वीडियो बना चुके हैं कि ऑनलाइन कैसे चेक करेंगे अलग-अलग ब्रांड का, ठीक है। तो उसके ऊपर वीडियो बना चुके हैं, तो आप लोग देख लीजिएगा। स्लैब के अगर बात कर ले छत के लिए तो 1390 केजी लगने वाला है और वहीं बीम का अगर बात कर ले तो 408 केजी लगने वाला बीम के लिए, तो दोनों मिला के सत्रह सौ अंठानवे केजी लग जाएंगे। कुंटल में अगर बात कर लीजिएगा तो सत्रह दशमलव नाइन एट मतलब अठारह कुंटल हो जाएगा और टन्स में आपका वन पॉइंट सेवन टन्स हो जाएंगे। और पचासी रुपया अभी रेट लेके चल रहे हैं इसका, कम से कम लोकल ब्रांड का अगर बात कर लिए तो अस्सी से पचासी, और, और टाटा का बात कर लीजिए सेल वगैरह का तो नब्बे पंचानवे रुपया पड़ रहा है एक के जी का। तो पचासी रुपया कम से कम हम लेके चले तो सत्रह सौ अंठानवे के जी का एक लाख बावन हज़ार आठ सौ तीस रुपया स्टील हो गया कीमत, ठीक है। और यह रेट अगर वैरी करेगा, कम होगा तो बाद में हम इसके ऊपर दोबारा वीडियो बनाएंगे।
सेटरिंग प्लस लेबर चार्ज का अगर बात कर ले तेरह सौ स्क्वायर फुट में तो यह आपका पैंतालीस रुपया से लेके एक सौ बीस रुपया वेरी करता है, अलग अलग इंडिया के लोकेशन पे, अलग अलग स्टेट में, अलग अलग मार्केट में। अगर गांव वाले छोटे सिटी और मीडियम सिटी का अगर बात कर लीजिए तो पैंतालीस से पचपन रुपया और अस्सी से एक सौ बीस रुपया आपको साउथ इंडिया तरफ पड़ता है, जो महाराष्ट्र हो गया, कर्नाटक हो गया, बेंगलोर हो गया, हैदराबाद हो गया, चेन्नई हो गया, केरल हो गया, तो वहाँ पे आपको नब्बे से एक सौ बीस रुपया पड़ जाता है लेबर प्लस सेटरिंग का कॉस्ट। लेकिन हम एक एवरेज पैंतालीस रुपया लेके चल रहे हैं तेरह सौ स्क्वायर फुट के, तो यह अंठावन हज़ार पाँच सौ रुपया होगा। आपके एरिया में जो भी रहे इससे मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, जितना दूर में छत डलवाना उस एरिया को पता चल जाएगा। इसमें आपको सेटरिंग करके देगा, कंक्रीट को पोरिंग करके देगा और स्टील बांध के देगा, ठीक है। तो आपको एक्स्ट्रा लेबर चार्ज खर्चा करने का कोई ज़रूरत नहीं होगा। तो दोस्तों अगर टोटल अगर बात कर ले कि कितना पड़ने वाला है, तो टोटल अगर रेट को जोड़ दिया जाए आपको मटेरियल का रेट और सेटरिंग लेबर का रेट, तो यह तीन लाख तेईस हज़ार आठ सौ बीस रुपया आपका पड़ेगा, ठीक है, स्लैब कास्टिंग करने के लिए अभी के डेट में।
दोस्तों आशा है कि यह वीडियो आपको थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिए, मोटिवेट कीजिए। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। दोस्तों।